Hello everyone, most welcome to Layer 3 Education. और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे रिलेटेड टू कॉम्प्रिहेंशन। ठीक है, आपके इसमें सिलेबस में दिया हुआ है कॉम्प्रिहेंशन आपसे पूछा जाएगा जो कि होगा आपका 15 मार्क्स का। तो बहुत सारे लोगों के मेरे पास मैसेज आया कि सर ये समझ में नहीं आ रहा है कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे। तो आज मैं आपको इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगा। तो चलिए देखते हैं हम। सबसे पहले तो आपको एग्ज़ाम में देखिए क्या होता है कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो एग्जामिनर आपको एग्ज़ाम में उलझाने की कोशिश करेगा। तो आपको उन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है कि आपको एग्ज़ाम में बिल्कुल भी उलझना नहीं है, है ना। ऐसा नहीं हो कि आप उलझ जाओ वहाँ पे। तो आपको एग्ज़ाम में बहुत ध्यान से पेपर करना है, क्या पूछ रहा है और क्या जवाब देना है। तो इन चीज़ों का बेहद खास करके आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले जो आपसे कॉम्प्रिहेंशन में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आप जैसे कि आपने देखा होगा कि लिखा हुआ है वहाँ पर कि कॉम्प्रिहेंशन में आपसे ग्रामर प्लस वोकेबुलरी दोनों ही चीज़ें इसमें पूछी जाएगी। तो किस तरीके से पूछी जाएगी तो वो आज हम देखते हैं। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बनाया है आपको कंफ्यूज करने के लिए, और कंफ्यूज करने के लिए ऐसे कि कम से कम 2 से 3 मिनट तो आपको ये सोचने में लगे कि करना क्या है और यहाँ 4 नंबर क्यों लिखा हुआ है और यहाँ पर 5 नंबर क्यों लिखा हुआ है, यहाँ पर 1 नंबर क्यों लिखा हुआ है। तो देखिए यही आएगा आपके कॉम्प्रिहेंशन में। तो एग्जामिनर ने क्या करा है कि सबसे पहले मैं इसको 1 मिनट क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे, है ना। फिर अपने एक सेकेंड <clears throat> देखो, अब पढ़ते हैं अपन। यहाँ पर नंबरिंग डाल रखी है, जैसे कि यहाँ पर 4 है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपको इस फोर्थ वाले क्वेश्चन में से इसका जवाब ढूंढना है। जैसे कि यहाँ पर 5 है तो आपको इस 5 वाले क्वेश्चन में से यहाँ का जवाब ढूंढना है। जैसे कि यहाँ पर आपने देखा होगा 1 आ रहा है तो आपको 1 में से जवाब ढूंढना है। फिर यहाँ पर जैसे 3 आ रहा है तो 3 में से ढूंढना है, और यहाँ 2 आ रहा है तो 2 में से ढूंढना है। तो ये इस प्रकार आपको ध्यान रखना है। अब सबसे पहली चीज़ मुझे इसे पढ़ना पड़ेगा। लिखा है अ लॉट ऑफ टॉक, फिर लिखा है बीइंग डन। तो अब बहुत सारे लोग जो हैं वो देखते हैं कि सर आप हमारे इसमें तो वॉइस तो लिखा हुआ नहीं है। अरे वॉइस नहीं लिखा हुआ है, ग्रामर लिखा हुआ है ना। तो ग्रामर का मतलब ही क्या होता है कि आपको वो ग्रामर में से Unseen passage के अंदर क्वेश्चन पूछेगा। तो ये जो क्वेश्चन इसने यहाँ दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है बीइंग और फिर लिखा हुआ है प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि है डन। तो ये एक पैसिव का फॉर्मूला है जिसमें यहाँ पर होता है इज, एम और साथ में आर, ये यहाँ पर चीज़ें होती है। तो इस हिसाब से अगर यहाँ देखा जाए तो यहाँ पर देखिए अ लॉट ऑफ टॉक लिखा है। अ लॉट ऑफ जो है यहाँ पर अ लॉट ऑफ जो आपको दिख रहा होगा ये एक अनकाउंटेबल नाउन है और मतलब इसका सब्जेक्ट सिंगुलर बनेगा और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब आएगी इज। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो फोर्थ नंबर है इसमें से मेरा सही जवाब क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा। ये इसका सही जवाब है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हम आगे पढ़-, बढ़ते हैं। अब बहुत सारे लोगों के साथ एक समस्या हो रही है कि सर हमें पढ़ते नहीं आता है तो हम Unseen passage कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखो, अगर पढ़ते नहीं भी आता है और अगर वो ग्रामर पूछ रहा है तो आप इजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि अब यहाँ समझते हैं, being done about the foreign in retail business nowadays this protest. अब समझिएगा this protest, मैं आपको पूरा ग्रामेटिकल बताऊंगा और बिना पढ़े, मैं ऐसा नहीं कि हिंदी करते आएगी तो ही Unseen passage कर पाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ये एक गलत फहमी है। अगर देखिए अब ऑप्शन नहीं है हमारे पास, अब ऐसा तो नहीं है कि हम एक दो दिन में इंग्लिश सीख लेंगे, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जिसे सीखने में जितना आप समय दोगे उतना कम पड़ेगा। तो आज तो मैं आपको सिखा नहीं सकता, लेकिन हाँ एक तरीका बता सकता हूँ कि जिससे आप Unseen passage सॉल्व कर लें। जैसे कि लिखा हुआ है कि यहाँ पर देखिए पाँच नंबर डला हुआ है, तो सबसे पहले मुझे पाँच नंबर में जाना है और पाँच नंबर में देख पा रहा हूँ कि यहाँ पर लिखा हुआ है बीन, हैव, हैज़ और हेड। अब कौन सा ऑप्शन लेना है, तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि पांचवें में लिखा हुआ है कि ब्लैंक दिस प्रोटेस्ट, और फिर यहाँ तो ये दिस प्रोटेस्ट एक सब्जेक्ट है, मतलब यहाँ पर वर्ब आएगी। तो इन चारों में चारों ही वर्ब है वैसे तो, लेकिन आपको पता होगा कि हेज एक वर्ब है, हेड एक वर्ब है, हैव भी है। हैव यहाँ आएगा नहीं क्योंकि दिस प्रोटेस्ट जो है ये एक सिंगुलर सब्जेक्ट है। कौन सा सब्जेक्ट है? Singular subject. तो सिंगुलर सब्जेक्ट है तो यहाँ पर वर्ब भी कैसी आएगी? वर्ब भी आपकी सिंगुलर ही आएगी, ठीक है। तो इसका मतलब कि प्लूरल आएगी नहीं। अच्छा, बीन डायरेक्ट नहीं आता है। अब बचा हेज और हेड। अब हेज जो है ये प्रेजेंट का है और जो हेड है ये पास्ट का है। अब समस्या ये आ रही है कि हेज लें सर के हेड लें। तो आपने अभी देखा होगा तो यहाँ हमने वर्ब ली थी इज, और टेंस का एक रूल होता है कि अगर किसी भी सेंटेंस में एक वर्ब, एक सेंटेंस अगर प्रेजेंट फॉर्म में है तो दूसरा भी किस फॉर्म में आएगा? दूसरा भी प्रेजेंट फॉर्म में ही आएगा। तो इसका मतलब कि यहाँ पर हेज और हेड में से क्या सिलेक्ट किया जाएगा? हेज। तो इसका सही जवाब आपका क्या हो जाएगा? हेज। तो एक का ऑप्शन आ गया हमारे इज, एक का ऑप्शन आ गया हमारे हेज, मतलब कि दो नंबर हमारे हो गए पक्के। और ये क्वेश्चन करने के लिए जानकारी जरूरी है, जानकारी के अभाव में देखो कुछ भी नहीं होता है। आप अगर ये सोच लो कि सर हमें कोई शॉर्ट ट्रिक बता दो, तो शॉर्ट ट्रिक मैं बता दूंगा, आप पास भी हो जाओगे, लेकिन जहाँ पूरी ज़िंदगी आपकी शॉर्ट ट्रिक से नहीं चलेगी। तो आपको यहाँ पर जितना अच्छे से समझोगे उतने जल्दी आपकी नौकरी लगेगी। अगला है, आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ है great level truth, it is right. देखो मैं हिंदी नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको इंग्लिश के माध्यम से ही समझा रहा हूँ। It is right that we are protesting it. फिर आगे लिखा है we should protest it with a lot of reasonable logics. अब यहाँ पर बोला है कि एक नंबर, एक नंबर मैंने देखा सिंस, बट, बिकॉज और कॉज। तो अब यहाँ क्या आना चाहिए, एक बार और पढ़ते हैं इसको। देखिए लिखा हुआ है कि a lot of talk is being done about the foreign retail business nowadays, this protest has a great level truth. ठीक है साहब, it is right that we are protesting it, it is right that we are protesting it, मतलब कि हम इसको प्रोटेस्ट कर रहे हैं। फिर आगे लिखा है कि we should protest it with a lot of reasonable logic. इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर ये जो सेकंड सेंटेंस है ये फर्स्ट सेंटेंस के अपोजिट इन्फॉर्मेशन दे रहा है। अपोजिट कैसे कि ये बोल रहा है कि it is right that we are protesting, है ना, ये सही है कि हम इसको प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और फिर लिख रहा है we should protest it with lot of reasonable logic, लेकिन हमें लॉजिक के साथ में, तो लेकिन आ रहा है और लेकिन के लिए क्या लगाते हैं हम लोग, लेकिन के लिए बट लगाते हैं। इसलिए यहाँ पर सही जवाब इसका क्या हो जाएगा, इसका सही जवाब इनमें से हो जाएगा बट। तो ये तीन नंबर हो गए मेरे पक्के। ठीक है, अब मैं इसको थोड़ा सा हटा देता हूँ, है ना, और फिर अपन आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ऐसे करते करते मैंने तीन नंबर पक्के कर लिए, है ना, और मैं हिंदी भी नहीं कर रहा हूँ, मैं बस उसको उसी इंग्लिश टू इंग्लिश उसको समझने की क्या कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं और चीज़ें देखेंगे हम, और स्थिति क्लियर क्लियर हो जाएगी अभी जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे आपको समझ में आने लग जाएगा। फिर लिखा हुआ है आगे कि अगला क्वेश्चन लॉजिक लिखा है टू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। फिर यहाँ पर देखिए तीसरा नंबर कि तीसरे में से क्या आएगा। अब एक चीज़ मैं आपको बहुत बढ़िया बताता हूँ, देखिए अगर आप ध्यान दे पा रहे होंगे तो यहाँ पर एक डॉट लगा हुआ है और डॉट लगाने के बाद में जस्ट ब्लैंक है, मतलब यहाँ सेंटेंस की शुरुआत हो रही है, मतलब स्टार्टिंग हो रही है। और आपको अच्छे से पता होगा, पढ़े लिखे इंसान हैं आप सब, टीचर हैं, कि किसी भी सेंटेंस की शुरुआत सो से नहीं होती है, दो से नहीं होती है और सच काइंड ऑफ से नहीं होती है, क्योंकि ये जो सारी चीज़ें हैं ये कनेक्टर होते हैं जो कि बीच में लगाए जाते हैं और सेंटेंस शुरू करने के लिए इफ़ का यूज़ किया जाता है। तो ये मेरे होगा चार नंबर पक्के। अब मैं आगे बात करता हूँ, पांचवा लिखा हुआ है गवर्नमेंट अबाउट नीड, नीड और नीड के बाद में दो नंबर। अब दो नंबर में से क्या आएगा, एक्शन। अब एक्शन है that kind of action, better than action, such that action, such kind of action. अब देखिए दो ऑप्शन तो यहाँ सुटेबल नहीं है, अब दो बचे हैं that kind of action और सच काइंड ऑफ एक्शन। तो आप खुद समझदार है, that kind of action नहीं होता है, इस प्रकार की एक्शन मतलब सच काइंड ऑफ एक्शन, मतलब सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। बोलिए बात समझ में आई। तो ये इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से आपके Unseen passage में पाँच में से पाँच ला सकते हैं। और जो आपके एग्जामिनर ने दिया है कि कॉम्प्रिहेंशन आएगा, तो कॉम्प्रिहेंशन का मतलब यही होता है, ठीक है। और इसी के अंदर आपसे ग्रामर के क्वेश्चन इस प्रकार से पूछे जाएंगे, यहाँ पे ब्लैंक रहेगा और आपसे ग्रामर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। अगर आप बोलते हैं तो मैं इस टाइप के क्वेश्चन आपको दस एक ऐसे पैसेज करवा देता हूँ, है ना, जिससे कि है आपका और अच्छा अच्छे से क्लियर हो जाएगा। इसके अलावा हमारी सभी English ग्रामर की, इंग्लिश MPTET है ना, और CGTET दोनों के लिए और CTET तीनों के लिए English grammar प्लस पेडागोगी की क्लासेस चल रही है, ठीक है, तो आप वो क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। आपको इस नंबर पे मैसेज करना होगा 53749986। इसके अलावा हमारी गणित की और बाल विकास की भी क्लासेस चल रही है, तो आप चाहें तो वो क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस नंबर पे आपको लिखना होगा ज्वाइन, और अगर आप टेट की तैयारी कर रहे हैं तो टेट या जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो लिख सकते हैं, तो आपको पूरी प्रॉपर क्लासेस अवेलेबल हो जाएगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।